आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि cgs padhti क्या है, MKS और FPS, SI इन सभी के बारे में आज डिटेल से जानेंगे। तो दोस्तों, ये जो दिखाई दे रही है लंबाई, द्रव्यमान और समय, ये क्या है, एक राशि है। और ये जो दिखाई दे रहे हैं सेंटीमीटर, ग्राम, सेकंड, ये सभी, ये सब क्या है, matrak है। ठीक है, तो भौतिक राशियों के मापन के लिए निम्न चार पद्धति बनाई गई है। पहला CGS, दूसरा MKS, तीसरा FPS और चौथा है SI पद्धति। SI पद्धति को मैं अलग से अच्छे से बताऊंगा नेक्स्ट पेज में। तो अभी जानते हैं कि cgs padhti क्या है। तो cgs padhti, इसका फुल नेम ही वही है। सी से क्या होगा सेंटीमीटर, जी से क्या होगा ग्राम और एस से क्या होगा सेकंड। तो यही इसका फुल नेम है, cgs मतलब सेंटीमीटर, ग्राम, सेकंड। अब जाने cgs padhti में लंबाई का matrak क्या होता है, सेंटीमीटर। cgs padhti में द्रव्यमान का matrak क्या होता है, सॉरी द्रव्यमान का matrak क्या होता है, ग्राम, और समय का matrak क्या होता है, सेकंड। ठीक उसी प्रकार MKS padhti में एम से क्या हो जाएगा मीटर, के से क्या हो जाएगा किलोग्राम, एस से क्या हो जाएगा सेकंड। मतलब लंबाई में, लंबाई एक राशि है, लंबाई में MKS padhti में लंबाई का matrak क्या होगा मीटर, MKS padhti में द्रव्यमान का matrak क्या हो जाएगा किलोग्राम, और MKS padhti में समय का matrak क्या हो जाएगा सेकंड। अब जानते हैं FPS padhti, मतलब एफ से क्या हो जाएगा फुट, पी से क्या हो जाएगा पाउंड और एस से क्या हो जाएगा सेकंड। मतलब FPS padhti में लंबाई का matrak क्या हो जाएगा फुट, द्रव्यमान का matrak क्या हो जाएगा पाउंड और सेकंड का मात्रा, समय का matrak क्या हो जाएगा सेकंड। अब देखो cgs padhti, MKS padhti और FPS padhti तीनों में ही समय का matrak कॉमन है, सेकंड है तीनों में। ठीक है, तो आई होप आपको CGS, MKS और FPS आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं SI पद्धति क्या है उसके बारे में। तो सबसे पहले हम SI पद्धति का फुल नेम जान लें। SI मतलब international system of unit, Hindi में इसको अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कहते हैं। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है वो वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ मतलब 1967 में इसको क्या किया, जेनेवा में अंतर्राष्ट्रीय मापतौल के लिए इसको, इस पद्धति को स्वीकार किया गया। ठीक है, तो कुछ SI पद्धति के बारे में, इसके मूल matrak के बारे में और जान लेते हैं। जैसे कि आ, आजकल इसी पद्धति का प्रयोग किया जाता है। इस पद्धति में सात मूल matrak हैं। कितने मूल matrak? टोटल सात मूल matrak है जिसको अभी पढ़ते हैं। तो इधर जो दिखाई दे रहा है आपको पूरा राशि है, ये इसका SI मूल matrak होगा और ये होगा इसका संकेत। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं लंबाई का।
ठीक, तो लंबाई एक राशि है, उसका एसआई मूल matrak क्या हो जाएगा? मीटर। इसका संकेत क्या है? एम। द्रव्यमान, द्रव्यमान का SI मात्रक क्या हो जाएगा? किलोग्राम, इसका संकेत है केजी। समय का SI मात्रक क्या होगा? सेकंड, इसका संकेत है एस। ताप का SI मात्रक क्या हो जाएगा? केल्विन, इसका संकेत है के। देखो इसको याद करने का ट्रिक मैं अगले वीडियो में बनाऊंगा, बहुत ही बेस्ट ट्रिक होगा। आप एक बार उसको अगर देख लिए, पढ़ लिए तो बिल्कुल आप आजीवन नहीं भूलेंगे, बहुत ही बढ़िया ट्रिक। इस ये सातों राशि के अलावा और कुछ राशि हैं, उसके matrak को याद करने की ट्रिक मैं उस वीडियो में बनाया हूँ। तो ताप का होता है केल्विन, इसका के। ज्योति तीव्रता का SI मूल matrak क्या होगा? कैंडेला, इसका संकेत है सी डी। विद्युत धारा का SI मूल matrak क्या होगा? एम्पियर, इसका संकेत है ए। पदार्थ का परिमाण, तो इसका SI मूल matrak क्या होगा? मोल, और इसका संकेत क्या है? मोल। ठीक है, तो इसका, इसको याद करने का तरीका है मेरे पास, उस ट्रिक को अच्छे से ट्रिक बनाया हूँ उस वीडियो में, तो आप उस वीडियो को जरूर देखेंगे। ये सात तो है ही, इसके साथ ही और कुछ matrak और उसके राशि हैं, उसको याद करने का ट्रिक उस वीडियो में बनाया हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और इस मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर जरूर करें।